साथ निश्चे के बारे हैं पता है आपको हाँ हाँ क्या क्या आता उसके अंतरगत साथ निश्चे में जल्लल हो गया आपका जल्लीवन हर्याली हो गया और और कुछ मैं इस जगह पे आपको समझाना चाहता हूँ मुख्या का दारा एक सीमित होता है आप लोग का मांग है कि जद्यू का सीठ हो और नहीं के बराबर तो जंता को जिए धंग से काम चाहिए था शेत्र में वो काम नहीं हुआ है जिनको लेकर आए हैं राजे सुमार जी इनका बहुत प्रायोगतान था इनके बज़ा से और निती सुमार जी के किरपास से वो सुनगरी महता चुनाव जीते थे और वहां जंता दल्यूग बहुत जायदे संगठल वहां मजबूत है नमस्कार आप देखने भारत लाइब मैं हूँ आपके साथ विशालिया लव बिहार में चुनावी समर की सुर्वात हो चुकी है जैसा कि आप जानते हैं कि चुनाव जो पिछले दिनों चुनाव को लेकर के गोसना कर दिया था उसके बाद से सारी पार्टी आपने अपने तरफ से तैयारी करने में जुट गई है मैं आपको रोज की खाबर बता रहा हूँ रोज आपको राजनेतिक समिकरन बता रहा हूँ रोज की तरह आज भी जद्यू कारयले के बाहर गेट के सामने बहुत भीर लगी है दावेदारों की कारिकरताओं की टिकट को लेकर के रोज नए नए दावेदार आ रहे हैं और कई ऐसे दावेदार हैं जो अपने छेतर में काम करते रहे हैं सुरू से और वो टिकट को लेकर के आज मुख्मंत्री से मिलने वाले हैं मुख्मंत्री कार्यले में के बाहर खड़े हैं और मुख्मंत्री जी अंदर कुछ नेताओं के साथ बड़े वरी जो वरिस्त नेता है जद्यू के साथ बैठक कर रहे हैं हमारे साथ कुछ जद्यू के कारी करता है और दाविदार भी उनसे आज बात करेंगे क्या कुछ चल र कहां से आप हैं जनता दली पिछा पर गोश्ट की जिला धक्षें आप दवेदार पेश करने आया फिर कारी करता है हम दवेदारी देने आये हैं मुखमंती जी से आगरह करने समाज का बहुत सबसे अच्छे सुप्रियर जो हमारे उमीदवार हो सकते हैं और राजय स्कुमार जी हैं उनके साथ उनके समर्थर में हम स्वब लोग आये हुए हैं मुखमंती जी से अपील करने आये हैं आगरह करने आये हैं कि बेगुश्राय विधान सभा जो है वह खास कर जो बहुत जाएदे संगठन मजबूत है तीन परखन का अबीदहान सभा है बरवनी परखन हो गया बिरपूर परखन हो गया एक नगर हो गया चारों में जनता दल्यू काफी मजबूत हम है पीछले जब 2010 में जब बीजेपी की साथ हमरा गठ्धबंदन था उसमें तो उसम में जो हम अभी जो हमारे उमिद्वार हम जिनको लेकर आए हैं राजेश कुमार जी इनका बहुत प्रायोग दान था इनके बज़ा से और नितिश कुमार जी के किरपास से वह संद्री महता चुनाव जीते थे उसके बाद जब 2015 में हमारा गठ्धबंदन जी बीजेपिस ख सभू संधी नयके बराबर को जनता को जी जन से काम चाहिए था शेचित हम नहीं हुआ है और और को लेकर डर मुँ है और फिर थे जो करनब इसमत्री मंख्धूरत का जो हाल रहा है व्यूए हे मुतनों क्याइब दुनिया में साथ और ऊस्ब्दार असे सुधार दिया जा रहाता उसको सुधा मिले रहा है इस तरह से दुनिया में पहला उधारण निती स्वाव होंगे जो इतना काम को रापिंगे हम पर्वाव होने ने तिया या dos Dell Sayyog के हर लोगों की बढ़ते कृम क्या करते थे अगच्छ ने ने दिया कुलोना भी हैं आपको इस दावेधारी को लेकर नितरी ऑन से बात हुई उभी बात करने को लोग आज आपको समय दिया गया है कितने बज़े के बाद चार बज़े के बाद अभी अंदर मीटिंग चल रही है क्या चीज़ क्या है में मुद्दा वह संगठन का चुनाओं पर हो रहा है हमारे मूल पार्टी जनता एलव जितने जिला धक्ष है और चुना को सब्सक्राइब चलंग हो रही है लगों से बात करते हैं आपका नाम बताइए मुकेश कुमार जैन जिलाद दक्च बेगुसरा महानगर तो क्या लगता है जो दावेदारी पेश कर आपके छेतर से जद्यू से टिकट मिल जाएगा फिर कोई और दावेदारी है हम लोग मानने मुखमंती जी से बेगुसरा बिधान सवा के लिए जद्यू की टिकट चाहते हैं जद्यू के कंडिडेट वहां से लड़ें और हमारे आधर निया राजेस अगर जद्यू का टिकट वहां से नहीं मिलता है बीजेपी को चला जाता है या फिर लग नराज होंगे फिर लिए नराज होने का कोई सवाल ही नहीं है मानने मुख्वंति जी के जो हुक्म होगा जो आदेश होगा हम लोग वह पूर्ण करेंगे उसका पालन करेंगे एकदम पालन करेंगे कि हम लोग उनके काल करता है उनके छोटे सिपाई है आप लोगों का मांग है कि जद्यू का सीट हो और उसमें भी अतिपिछरा से राज कि 10 साल उन्होंने मुख्या रहते हुए इतना अच्छा काम किया तो फिर विधायक का जरूरत नहीं पड़ा तो फिर अभी ऐसा क्या जरूरत आगे जो आपके कंडिडेट को आपके दाविदाई जो प्रत्यासी को विधायक बनना पड़ रहा है मैं इस जगह पे आपको समझाना चाहता हूं मुख्या का दारा एक सीमित होता है और विधायक के दारा तीन परखंडों में होता है यहां एक पंचायत में है तो मैं जिस तरह से इन्होंने अपना पंचायत को चमकाया है या अपने पंचायत में हर गरीब हर चोटे चोटे किस तरह से आपका मोटो रहा क्या रहेगा सबसे पहला है कि हम किस चीज़ के सुरुआत करेंगे अपने चेतर में क्या चीज़ से सुरुआत अगर हमारे राजस मुख्या जी को टिकट मिलता है और विधायक बनते हैं तो हम लोग सबसे पहले छोटे पदान से जो आदमी होटी मोटी बहुत इस विधान सभा में रहती है प्रॉब्लम उसको मेरे मुख्या जी एक घर जाकर के लोगों से मिलकर ठीक है और भी कुछ लोग है मौजूद यहां पर युवा है युवा से बात करें कि युवा जो भी भविस्त को बदलने वाले हैं रोजगारी को लेक लगते हैं सरकार से 10 साल 15 साल आपके सरकार रही युवाओं का जो हाल रहा है यह किसी से नहीं चुपा है कि ट्विटर से लेकर सोचल मीडिया से लेकर तमाम छेत्रों में युवाओं ने अपना दमखम दिखाया भारत बंदी भी किया क्या लगता है आपके जो सरकार है सरकारी देखिए बिहार पुलीस और टीचर धेड़ सरा भैकेंसी निकाले रही प्रवेट की बाद रोजगार लाने की बाद हमारे मानिया मुखमत्री जी ने पूरा खाखा तयार कर लिए जब सरक बिजली पानी आप तयार करने की बात कर रहे हैं होगा अभी आप खाखा तयार करने की बात करें 15 साल आपके सरकार रही हैं खाका भी तयार कर रहiren आप नए ना सटब बजली पानी आप बात अभी नहीं बाहरा हम नहीं ब्राइब करें काम करते हैं अगर भी जाने का मिले सकती हैं अखिर मले पर करें सोड़ाइब सब्सक्राइब पीछरा के लिए 10 लाक दोड़ाने लिए दे रहे हैं इस्टूटेंट क्या क्या उधियों के लिए अति पिछठा उद्मियोंना के ताहथ तस लाख रुपया दिया जा रहा है असमें जितना है उस हिसाब है कोटा हिसाब ही साथ मीनातौ से मिला है साथ निश्चे के बारे में पता है आपको हाँ हाँ क्या क्या आता उसका अंतरगत साथ निश्चे में जल्लल हो गया आपका और जल्लीवन हर्याली हो गया आपको साथ निश्चיה के बारे में कुछ बताःएं करते हैं साथ निश्चिया पार्ट वन जो हमारे मुकमंति पिर्शै के उन्होंने ने जो घोसना किया उसपर बहुत जैदे काम हुआ पूरियार में में और साथमेया में नाय। यिए कैसा योजना है जिसमें एक हर पानु के पानी की दिकत नहीं होगे किलत नहीं होगी हम निकल रहे हैं कल से परशो तक में विजान सवाच चत्र कवर करने के लिए ग्राउंड रिपोर्ट जाने के लिए तो आपके छेत्र में बेगुसराय में भी आएंगे तो जानेंगे कि क्या है वहां की हाकिकत कोई लाग लपेट नहीं जो जनता बताएगा वहीं जनता देखेगा वहीं जनता जानेगा बहुत-बहुत स्वागत है आपका आईए बेगुसराय में लाखो बदरपूर सापूर चरिया मनबु कहित बरहित निमान संपुरा सांक तरिया परना जोर कोडिया बद्पूर बादेपूर चलपूरा लरवाला फटेपूर बारे नेता जी आप मंतर मत पढ़िए जमीनी काज करता है सब जमीनी काज करता है जिस इलाके में जाएंगे जनता के सामने जाएंगे जनता जो बोलेंगे जो काम वहा हो तरहातल पर दिखेगा जिदर जाएंगे 15 साल पहले क्या था इस सब लोग जानते हैं 15 साल वर्चेस 15 साल में इतना उपर लेगे विकास के रूम में आज लोग दूसरे देश के किसी भागों में जाता है तो लोग बुलंदिक साथ कहता है कि हम ब्यार के रहने बाले 15 साल पहले भी प्रवासी मजदूर बाहरी कमाने जाते थे बाहरी खटाने जाते थे दूसरे फैक्टरी में मजदूरी करते थे आज वही हाले तो उसको दिरी दिरी हो रहे हैं पहले से 20 साल लगएगा एक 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 योजना पर काम चल रहा है आप देखिए तो अब हम मुखमंती जी का रहा है का अगर ब्यार की जनता इस सास निचा चुम यहीं सब होगा खेतों में एक एक किसान को पानी पहुंचेगा सिचाइक बेवस्ता होगा कार खना लगएगा चेतर में अपने में चेतर में कार खना लगएगा उसके लिए सरकार को काम करना रहा है कि जो पिछले कार खाने हैं पिछले कारिकाल में जो ला खूल गई और भी काना भी लगेगा सरकार काम करा विकत शुरू कर दिया रख भी हो गई है और आरं हो गया है झाज एक अब उसकुछ काम नहीं हुआ 15 तो हमारे मानिय के मुकमंत्री जी इसी बेबस्था में लग जी पानी नहीं रहे सब्सक्राइब करते हैं और जानते हैं अपने नाम बताइए विनीत भारदवाज मेरा नाम है आप कहां के रहने वाले बेगुसराइब बिधान सबाच्चेतर 146 तरसी के साथ आये हैं जी राजस मुख्या जी तो क्या लगता है टीकेट उनको कंफर्म है मिल जाएगा देखें देना तो चाहिए क्योंकि जिस तरह से हम लोग का मलब जिला का काम किये हैं हम लोग को मलब बिधान सबाच्चेतर में अपना छाप छ हमें करने करने का मांग करने आए है मांग करना हम लोग का काम है अगर नहीं दिया जाता है पीर हम लोगों का मन में ध्रमलब इनके परती फ्रसा हो सकता है कि आ जाए लेकिन क्योंकि अथिपिश्रा का हम लोगों को सुरू से ही अथि किया गया है तो जिला में तो हम लोग चाहते हैं को इसलिए बहुत बहुत धन्यवाज जैसे कि आपने देखा कि अभी का पूर्वी भारत में एक मात्र कोचिंग संस्थान जो exclusively है medical entrance exam के लिए